Hello friends, welcome to saleem ki gali. और आज दोस्तों ये वीडियो भी सब्सक्राइबर की रिक्वेस्ट पर है और जो पहला कमेंट किया है वो शिवान जी ने किया है और ये कह रहे हैं भाई Cigarette Lighter कनेक्शन पर वीडियो बना दो प्लीज। और जो दूसरा कमेंट किया है वो किया है समीर शरीफ ने और इनका कहना भी यही है कि Cigarette Lighter Port को कैसे इंस्टॉल करें और साथ में उसकी वायरिंग कैसे करें। तो दोस्तों ये वीडियो इसी टॉपिक पर है।
तो दोस्तों Santro में जो Cigarette Lighter Port लगा होता है वो यहाँ पर लगा होता है, यहाँ पर कंपनी फिटेड नहीं आता है, सिर्फ उसके लिए जगह छोड़ दी जाती है। तो दोस्तों यहाँ पर Cigarette Lighter Port हम इंस्टॉल करने वाले हैं अपनी Santro के अंदर, और जिसके लिए हमें ये सेंटर का पूरा म्यूजिक कंसोल खोलना पड़ेगा। और दोस्तों देख सकते हो ये होता है वो Cigarette Lighter Port, इसे कार चार्जर पोर्ट भी बोल सकते हैं। ठीक है दोस्तों, जब आप इसको ऑनलाइन या ऑफलाइन परचेस करेंगे तो ये कुछ इस तरीके का आएगा। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर ये एक इसमें जो है आगे लग जाता है और एक इसका जो पीछे का होता है जिसके अंदर चूड़ी बनी होती है तो उसमें ये फिट हो जाता है। ठीक है दोस्तों, ये कुछ इस तरीके से घुमाने से यहाँ पर फिट हो जाता है। और दोस्तों यहाँ पर जो इसकी वायरिंग होती है वो कुछ इस तरीके से होती है। इसमें यहाँ पर दो पिन दी गई है, एक तो ये वाली और एक बीच में जो आपको ये दिख रही होगी ये वाली। ठीक है दोस्तों, जो बीच वाली हमारी पिन है उसमें जो है हमारा पॉजिटिव लगता है और जो ये साइड पे है उसमें हमारा नेगेटिव लगता है। ठीक है दोस्तों, तो ये कुछ तार आपके पास जो आएंगे तो उसको थोड़ा सा बड़ा कर लेना है। मैंने दोनों वायर को यहाँ पर एक एक फुट बड़ा कर लिया है, यहाँ पर एक्सटेंड करके आप देख सकते हो। तो हमारा जो रेड वाला वायर है वो पॉजिटिव है और उसको पॉजिटिव वाले में यहाँ पर प्लग इन कर देना है कुछ इस तरीके से। और दोस्तों जो हमारा ब्लैक वाला वायर है वो नेगेटिव है, उसको यहाँ पर दूसरे वाले पिन में प्लग इन कर देना है। ठीक है दोस्तों, इसकी वायरिंग तो ये कुछ इस तरीके से होगी। अब दोस्तों बात कर लेते हैं हमारा म्यूजिक सेंटर कंसोल जो है उसको खोलने की। तो दोस्तों उसको खोलने के लिए सिंपली हमें पहले डमी बटन को यहाँ पर खोलना पड़ेगा और डमी बटन को खोलने के लिए चाहिए हमें एक स्क्रू ड्राइवर। तो दोस्तों एक एक कर कर यहाँ पर तीनों बटन को हमें बाहर निकाल देना है। यहाँ पर कुछ इस तरीके से देख सकते हो दोस्तों, मैंने दो बटन तो यहाँ पर निकाल दिए और यहाँ पर तीसरा बटन भी मेरा निकल चुका है। और दोस्तों इस डमी बटन के पीछे यहाँ पर होता है हमारे दो स्क्रू, एक इधर और एक दूसरी साइड पे। तो ये दोनों स्क्रू यहाँ पर खोल लेने हैं। ठीक है दोस्तों, और ये दोनों स्क्रू खोलने के बाद यहाँ पर नीचे जो हमारा ये एक ट्रे होती है, आपने देखा होगा। तो दोस्तों इस ट्रे को कुछ इस तरीके से बाहर निकाल लेना है, यहाँ पर इसको पुश करने के बाद और बाहर को पुल करना है तो ये वाली ट्रे हमारी बाहर निकल आएगी। ठीक है दोस्तों, उसके बाद यहाँ पर भी एक स्क्रू दिया गया होता है, तो उस स्क्रू को भी सिंपली यहाँ पर हमें खोल लेना है। तो दोस्तों मैं यहाँ पर इस स्क्रू को खोल लेता हूँ जल्दी से। और दोस्तों खोलने के बाद मैं आपको बताता हूं कि क्या करना है। ठीक है दोस्तों, ये हमारे तीनों स्क्रू यहाँ पर लूज हो चुके हैं। और दोस्तों इसके बाद जो हमारे ब्लोवर की हवा की डायरेक्शन को चेंज करने वाले तीन कंट्रोलर होते हैं, इनके वायर हमें वहां से डिस्कनेक्ट करने हैं। तो दोस्तों एक एक करके तीनों वायर को हम यहाँ से डिस्कनेक्ट करेंगे। तो इधर पैसेंजर साइड वाली नीचे आना है डैशबोर्ड के नीचे, और ये वायर देख रहे होंगे आप, ब्लैक कलर का मोटा सा वायर होता है। इसी वायर की मदद से हमारा जो एयर फ्लो की डायरेक्शन होती है वो चेंज हो पाती है। ठीक है दोस्तों, तो इसको यहाँ से हमें इस जो ब्लैक कलर का ये आपको देख रहा होगा, इसके अंदर से हमें इस वायर को निकालना है, यहाँ से डिटैच करना है। ठीक है दोस्तों, इसमें एक पुश बटन होता है छोटा सा, जो कि आपको अभी यहाँ पर दिख नहीं रहा है, लेकिन आपको अपनी गाड़ी में वो दिख जाएगा। ठीक है दोस्तों, वहाँ पर कैमरा भी नहीं पहुँच रहा है, तो उसको पुश करके और सिंपली जो है हम इसको बाहर निकाल लेंगे। ये देख सकते हो दोस्तों, यहाँ से ये बाहर निकल चुका है। और साथ ही इसके बाद ये जो लॉक में यहाँ पर लगा हुआ है वायर, इसको भी यहाँ से बाहर निकाल लेना है कुछ इस तरीके से। तो दोस्तों इधर वाला वायर तो हमारा निकल चुका है। अब जो बाकी के दो वायर हमें डिस्कनेक्ट करने हैं वो दूसरी साइड होते हैं, इधर हमारे ड्राइवर साइड। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ किधर नीचे आने के बाद, और यहाँ पर देख सकते हो ये दोनों वायर हमें यहाँ पर नज़र आने लगे हैं। एक तो ये लगा हुआ है यहाँ पर और दूसरा वाला ऊपर लगा हुआ है, ये देख सकते हो। ठीक है दोस्तों, तो इनको निकालने के लिए भी सेम वही प्रोसेस करना है। इसमें एक छोटा सा पुश बटन होता है, उसको दबाना है और सिंपली ये जो स्प्रिंग करके बना हुआ है वायर, इसको यहाँ से निकाल देना है। और निकालने के बाद साथ ही साथ इसको यहाँ से भी डिटैच कर देना है। ठीक है दोस्तों, ये वाला वायर तो हमारा यहाँ से डिटैच हो चुका है। अब दूसरे वाले वायर को भी हम सेम प्रोसेस करेंगे। ऐसे ही पुश बटन को यहाँ पर दबाना है और ये जो स्प्रिंग टाइप का बना हुआ वायर है इसको बाहर निकाल लेना है। और साथ ही साथ इसको यहाँ पर हमारा वायर ये लॉक में फंसा हुआ है तो इस लॉक से भी इसको डिटैच कर लेंगे। ठीक है दोस्तों, तो ये हमारे तीनों वायर यहाँ से डिस्कनेक्ट हो चुके हैं। और अब आ जाते हैं हम अपने म्यूजिक सेंटर कंसोल के ऊपर। ठीक है दोस्तों, अब इसमें सिंपली क्या करना है, एक स्क्रू ड्राइवर की मदद से इसके जो लॉक्स होते हैं उनको लूज करना है यहाँ पर, तभी ये हमारा म्यूजिक सेंटर कंसोल बाहर आ पाएगा। तो मैं एक एक करके सारे जो लॉक्स हैं इसके उनको लूज कर लेता हूँ। और देख सकते हो दोस्तों, हमारा म्यूजिक सेंटर कंसोल ये बाहर आ चुका है। और म्यूजिक सेंटर कंसोल खुलने के बाद दोस्तों हमें काफ़ी स्पेस मिल जाता है अपने Cigarette Lighter Port को यहाँ पर इंस्टॉल करने का। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर कुछ इस तरीके से ये इंस्टॉल करना है। इसको पीछे रखना है एक को, और दूसरे वाले को इसके ऊपर के साइड से डालना है और जो उसकी चूड़ी होती है उसको वहां पर फिक्स कर देना है घुमा घुमा के। तो देख सकते हो दोस्तों, जैसे कि मैं इसकी यहाँ पर एक हाथ से मैंने ऊपर वाले पार्ट को यहाँ पर पकड़ लिया है ताकि वो घूमे ना, और नीचे वाले को मैंने यहाँ पर अच्छे से इसकी चूड़ी को कस दिया है। तो दोस्तों हमारा Cigarette Lighter Port तो वहाँ पर फिट हो चुका है। और अब इसके बात कर लेते हैं इसके कनेक्शन की। तो दोस्तों जो इसके कनेक्शन हमें करने हैं वो अपने म्यूजिक प्लेयर से करने हैं। ठीक है दोस्तों, जो हमारा स्टीरियो है तो इसके अंदर हमें जो इसका कपलर है म्यूजिक स्टीरियो का, उसमें हमें कपलर में सिर्फ दो वायर को ढूंढना है यहाँ पर, जो इसके सप्लाई देते हैं हमारे स्टीरियो को। तो दो वायर कौन से होंगे, एक रेड होगा एक ब्लैक होगा। ठीक है दोस्तों, वो सभी के स्टीरियो में रेड ब्लैक वायर होते हैं सप्लाई के। उसके साथ में एक येलो कलर का वायर होता है जिसका हमें कुछ नहीं करना है, हमें सिर्फ ब्लैक और रेड वायर का करना है। ठीक है दोस्तों, हम इस येलो वाले को एक तरफ छोड़ देते हैं और जो हमारे ब्लैक और रेड है उसमें हमें कनेक्शन करना है। तो दोस्तों पहले मैं अपना इसमें जो हमारा नेगेटिव होता है ब्लैक कलर का, इसकी टेप उतार लेता हूँ यहाँ से। और टेप उतारने के बाद जो हमारे Cigarette Lighter Port का नेगेटिव वायर है वो मैं इसमें यहाँ पर कनेक्ट कर दूंगा। देख सकते हो दोस्तों, यहाँ पर मैंने ये वाला हमारे Cigarette Lighter Port का वायर है और मैं यहाँ इसको कनेक्ट कर रहा हूँ। और दोस्तों इसको अच्छे से कनेक्ट कर देना है यहाँ पर, और साथ ही साथ इसको जो है टेपिंग कर देना है। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर मैं इसको पहले टेप कर देता हूँ। और देख सकते हो दोस्तों, मैंने यहाँ पर अपना नेगेटिव वायर को यहाँ पर लगाकर और उसको टेप कर दिया है। और दोस्तों अब इसमें जोड़ लेते हैं हम अपना पॉजिटिव वायर। तो पॉजिटिव वायर के लिए हमें ये रेड वाले की टेप यहाँ से मैं उतार लेता हूँ।
ठीक है दोस्तों, यहाँ पर टेप उतारने के बाद और जो हमारे Cigarette Lighter Port का जो पॉजिटिव वायर था वो मैंने इसमें कनेक्ट कर दिया है और साथ ही साथ उसको टेप भी कर दिया है यहाँ पर। ठीक है दोस्तों, हमारा यहाँ पर कनेक्शन तो इधर से तो हो गया है। अब ये वाले वायर हमें कनेक्ट कर देने हैं अपने सीधे Cigarette Lighter Port के अंदर। ठीक है दोस्तों, तो ये वाले हमारे वायर है। तो सबसे पहले मैं अपने निगेटिव वाले वायर को वहाँ पर ले जाकर कनेक्ट कर देता हूँ। तो दोस्तों वायर को कुछ इस तरीके से पीछे से ले जाकर और यहाँ पर लाकर इसमें कनेक्ट कर देना है। ये हमारा Cigarette Lighter Port है, उसके अंदर यहाँ पर लगा देंगे दोस्तों हम अपना निगेटिव वायर और यहाँ पर लगा देंगे हम अपना पॉजिटिव वायर। ठीक है दोस्तों, तो दोनों वायर को मैं यहाँ से ले गया हूँ पीछे से, और पीछे से ले जाने के बाद नीचे से मैंने निकाल लिए ये दोनों वायर और सीधा कनेक्ट कर दिए हैं अपने Cigarette Lighter Port के अंदर। ये देख सकते हो दोस्तों, दोनों वायर मेरे यहाँ पर कनेक्ट हो चुके हैं। और दोस्तों फाइनल रिजल्ट देखने से पहले हमें अपने म्यूजिक सेंटर कंसोल को बंद करना पड़ेगा। हमारा जो है Cigarette Lighter Port जो है काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। तो दोस्तों जल्दी से हम अपने ये जो म्यूजिक सेंटर कंसोल है इसको बंद कर देते हैं। तो सिंपली जो है इसको स्टीरियो को पीछे करके और जो इसके सारे वायर्स हैं उनको पीछे डाल देना है और सिंपली जो है इसको म्यूजिक सेंटर कंसोल को यहाँ पर रखकर और जो इसके लॉक्स होते हैं उनको जोर से फिट कर देना है। ठीक है दोस्तों, फिट करने के बाद इसके जो तीनों स्क्रू है एक एक कर कर यहाँ पर फिट कर देने हैं। तो दोस्तों यहाँ पर तीनों स्क्रू मैंने फिट कर दिए हैं। उसके बाद ये जो हमारा ट्रे यहाँ पर रखी हुई है, ये जो रैक होता है इसका छोटा सा, इसको भी यहाँ पर लगा देना है। ठीक है दोस्तों, हमारा म्यूजिक सेंटर कंसोल फिट हो चुका है और जो अब इसके बचे हुए तीनों डमी बटन है वो भी एक एक करके मैं यहाँ पर इसको लगा देता हूँ। और दोस्तों देख सकते हो हमारा पूरा म्यूजिक सेंटर कंसोल फिट हो चुका है विद Cigarette Lighter Port. ठीक है दोस्तों, और इसके बाद जो हमारे एयर फ्लो के डायरेक्शन को कंट्रोल करने वाले वायर थे उनको उनकी जगह पर कनेक्ट कर देंगे। तो कनेक्ट करने के लिए सिंपली वायर को इसके ऊपर कुछ इस तरीके से रखना है और पुश कर देना है, तो वो अपनी जगह पर वहाँ पर फिट हो जाएगा। और उसके बाद ये जो हमारा लॉक था यहाँ पर, इसको भी अपनी जगह पर फिट कर देंगे कुछ इस तरीके से। देख सकते हो दोस्तों, ये हमारा प्रॉपर फिट हो चुका है। और अब मैं इसको बटन से वर्क करके भी दिखा देता हूँ कि ये वर्क कर रहा है या नहीं। तो देख सकते हो दोस्तों, यहाँ पर ये मैंने बटन को किया और ये हमारा वर्क कर रहा है। ठीक है दोस्तों, अब दूसरी साइड के जो दो वायर हमारे रहते हैं वो भी मैं जल्दी से आपको कनेक्ट करके दिखा देता हूँ कैसे कनेक्ट करने हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये वाला वायर हमें लेना है जो हमारा स्प्रिंग टाइप का वायर है और सिंपली उसके ऊपर रख के पुश कर देना है। तो ये भी हमारा यहाँ पर लग गया है। और इसके बाद जो हमारा पीछे तार जहाँ पर फंसा रहता है वहाँ पर उसको फंसा देना है कुछ इस तरीके से। तो दोस्तों ये भी हमारा वर्क करने लगा है बटन से। और अब तीसरे वाले वायर को भी कुछ इस तरीके से यहाँ पर इसके ऊपर रख के और इसको पुश करना है। तो दोस्तों ये वाला भी हमारा यहाँ पर फिट हो गया है। और जो अब इसका जो वायर है ये भी अपनी जगह पर इसको लॉक कर देंगे कुछ इस तरीके से। तो दोस्तों ये वायर को ऊपर रखना है यहाँ पर और इसको पुश कर देना है, तो ये भी अपनी जगह पर लॉक हो जाएगा। और देख सकते हो दोस्तों ये वाला वही ये वाला भी हमारा अच्छे से वर्क करने लगा है। ठीक है दोस्तों, अब बात कर लेते हैं हमारे इस Cigarette Lighter Port को टेस्टिंग करने की। तो यहाँ पर मेरे पास है एक मोबाइल चार्जर जिसके अंदर एक ब्लू कलर की छोटी सी एलईडी लगी हुई है। तो दोस्तों उसके लिए मुझे करना पड़ेगा अपने इग्निशन को ऑन। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने अपने इग्निशन को ऑन कर दिया और देख सकते हो म्यूजिक स्टूडियो में लाइट आ चुकी है। और अब मैं अपने ये मोबाइल चार्जर को Cigarette Lighter Port के अंदर लगाऊंगा तो इसके अंदर एक जो छोटी सी ब्लू कलर की एलईडी है वो ग्लो करने लगेगी। तो देख सकते हो दोस्तों यहाँ पर इसके अंदर जो छोटी सी ब्लू कलर की एलईडी है वो यहाँ पर ग्लो करने लगी है। देख सकते हो दोस्तों यहाँ पर कैमरा जरा फोकस नहीं कर पा रहा है तो मैं आपको थोड़ा दोबारा लगा के दिखा देता हूँ। तो देख सकते हो दोस्तों जैसे ही मैंने चार्जर को पोर्ट के अंदर लगाया तो इसके अंदर ब्लू कलर की जो एलईडी थी वो जलने लगी है और अब ये मैंने निकाल दिया तो वो ऑफ हो गई है। ठीक है दोस्तों, ये हमारा प्रॉपर वर्क करने लगा है।
और दोस्तों इस चार्जर से मैंने अपने मोबाइल को चार्ज करके भी देखा है, बहुत अच्छे से चार्ज कर रहा है। तो दोस्तों आप भी अपनी गाड़ी में कुछ इस तरीके से Cigarette Lighter Port को इंस्टॉल कर सकते हैं। आज की वीडियो में फिलहाल इतना ही, अगली वीडियो आने तक के लिए बाय दोस्तों।